धोनी ने IPL 2024 के लिए अपने रोल का किया बड़ा एलान अपने क्रिकेट प्रसंसको को कर दिया हैरान जी हां अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं महन सिंग धोनी की और उनके रोल की क्योंकि बीते दिनों महन सिंग धोनी ने फेस्बुक पर एक पोस्ट डाल कर गुरु अपने क्रिकेट प्रसंस को की थड़कने बढ़ा दे थी क्योंकि उस पोस्ट में महन सिंग धोनी ने लिखा था कि he is excited for the new edition and will come in new role जिसके बाद भाईया आकलन लगने लगे थे कि क्या धोनी IPL 2024 से ही सन्यास ले लेंगे क्या धोनी बत और कप्तान IPL 2024 में नहीं दिखेंगे इन सबी बातों पर चर्चाएं होनी लगी थी दोनी के प्रसंस को की धड़कने तेज हो गई थी और अभी तक सांत नहीं हुई है लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद जो आतूरता है जो सवाल क्रिकेट प्रसंस को की जहन में आ रहे है वो भाईया सांत हुजाएंगी यह मेरा वादा है क्योंकि बात करें महन सिंग धोनी की तो एक नया वीडियो उनका वाइरल हो रहा है और इस वीडियो को देखकर भईया जो उन्होंने पोश्ट डाला था उसकी भी पुश्टी हो चुकी है कि उस पोश्ट की क्या सच्चाई है वो पोश्ट किसके तहत डाला गया था और धूनी किस रोल में IPL 2024 में दिखने वाले हैं इन सभी बातों का खुलासा हो गया लेकिन गुरू वीडियो में आगी बढ़ने से पहले आप सभी वीवर से यही आगर है यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स हमारे इनफॉर्मेशन्स पसंद आते हो हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सस्क्राइब वहीं फेस्बूक पेश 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 को फालो कर लीडियेगा और वीडियो पसंद आये तो वीडियो को शेयर करना मत फूलिए यह आप देख रहे हैं महंदर सिंग धूनी की तत्वीर जो हिलमेट पहनते हुए नजर आ रहे हैं CSK की जर्सी में है प्रैक्टिस वाली और भाईया आपको बताते चलें कि वो जो कैम्प CSK का लगा हुए IPL 2024 के लिए उससे जुड़ चुके हैं नेट में अभ्यास करते भी दिख रहे हैं लंबे लंबे छक्के भी उन्होंने लगाए और पूरी तरीके से जो उनके घुटनों में पिछले संस्क्रण में समस्या थी वो भी दूर हो चुकी है यानि कि जब चोटिल महन सिंग धोनी IPL 2023 CSK की जोली में डाल सकता है तो फुली फिट महन सिंग धोली तो जरूर ही IPL 2024 को CSK की जोली में डालने का भरपूर प्रयास करें यानि कि यह जो पोश्ट आया था बीते दिनों कि भाईया नए रोल में दिखूंगा वो पोश्ट कोई IPL टीम से रिलेटेड नहीं आया था वो पोश्ट सिर्फ और सिर्फ एडवर्टाइजमेंट के तहत स्टार स्पोर्ट ने महन सिंग धोनी से करवाया था इस पर हम एक वीडियो डाल चुके हैं कि इस टार स्पोर्ट ने उसी पोश्ट के नीचे भाया अपना पोश्ट डाल कर इस बात का पुष्टी किया था हलाकि साफ तौर पे नहीं किया था क्लियर नहीं नहीं किया था लेकिन उन्हें कहा था कि भाया हम अजब धुनी को गजब अंदाज में IPL 2024 में देखने वाले हैं मतलब वो जो कुछ बनाएंगे एड उसमें धोनी नए उतार में दिखेंगे नए रोल में दिखेंगे लेकिन बात करें CSK टीम की और उनके रोल की IPL 2024 में तो बता और कप्तान बता और विकेट कीपर बल्लेबाज महन सिंग धोनी CSK टीम से IPL 2024 मे खेलेंगे ये उनके क्रिकेट प्रसंसकों के लिए सबसे बड़ी बात सबसे खास बात और सबसे आनंद देने वाली बात है कि भाईया महन सिंधुनी कहीं नहीं जा रहे हैं IPL 2024 में तो खासकर कहीं नहीं जाने वाले हैं हाँ 2024 उनका आखरी संस्क्रड हो सकता है हर एक क्रिकेट प्रसंसक जिस तरीके से IPL 2023 में उनको देखने आय था उनको भाईया सम्मान देने आय था वैसा ही कुछ न जा रहा IPL 2024 में हमें देखने को मिल सकता है क्योंकि IPL 2023 में तो खबरें उड़ उड़ कर आ रही है कि किसी बाहरी खिलाडी को टार्गेट कर सकते हैं जिसमें रिसब पंद का नाम सबसे उपर सामिल है तो यह देखना दिल्चस्प रहेगा कि अपने उत्राधिकारी के तौर पे महन सिंग दोनी किसको लाते हैं किसको चुनते हैं की बात करें CSK टीम की तो हां पर रितुराज गायकवार्ड दिखते हैं मगर रितुराज गायकवार्ड ने वह वर्चस हुआ वह जलवा अपना अंतराष्टी पटल पर नहीं दिखा है इसकारर CSK जैसी बड़ी फ्रेंचाइजी का कप्तानी रितुराज गायकवार्ड जैसे युवा खिलाड़ी को सौपना अपने आप में अपने पैर उपर कुलाड़ी मारना है और रितुराज गायकवार्ड के भविश्य को भी खतरे में डालना है फिर उसके बाद आपको कोई भी ऐसा भारती नाम नहीं दिखेगा जिसके उपर ये जिमिदारी दी जाए तो भाईया भी भी ये सवाल है में सिंग दोनी के साथ कि उत्तरा धिकारी के तौर पे किसे चुने तो IPL 2024 से पहले कुछ बड़ा करामात CSK कर सकती है लेकिन हाल फिला हाल कुछ बड़ा करामात नहीं होने वाला है में सिंग दोनी CSK टीम से ही खेलना है पता और कप्तान खेलना है पता और विकेट कीपर बले बाच खेलना है और जो पिछले दिनों पोश्ट आया था वो टीम से जुड़ा पोश्ट नहीं था उनके रोल को लेकर भाईया वो इस्टार स्पोर्ट के दोनी या बस में ट्रैवल करती दोनी दिख रहे थे और चेहरों पर उनके राची के प्रसंस को खुशी दिख रही थी कि भाईया अपना धोनी आ चुका है तैयारी कर रहा है बल्ले बाजी करने वाला है पूरी तरीके से फिट हैं और वो जो नीवाली समस्या थी आईपेल ट्रॉफी उठा ले जाएगी या फिर या इस बार उनके हाथों नीरासा लगेगी मिलते हैं अगले रिपोर्ट में तब तक आप अपना ध्यान दें सुरक्षित रहें स्वास्तर हैं मास्तर हैं जैए जैखाराद अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और क्रिकेट से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें